बिना झंझट और बिना चाशनी का सिर्फ पाँच मिनट में Ghee में एकदम Danedar suji ka halva इस ट्रिक के साथ बनाएंगे तो आपका भी सूजी का हलवा बिल्कुल ऐसा ही एकदम Danedar बनेगा। ये देखिए, बिल्कुल ऐसा ही Danedar halva बनना चाहिए। जब हमारा कुछ तो नया स्वीट खाने का मन करता है ना, तब हम सोचते हैं कि ऐसा क्या बनाए जो खाने में स्वीट भी हो और टेस्टी भी हो। तो आज मैं कुछ तो नए ट्रिक के साथ एकदम Danedar टेस्टी और स्वीट सूजी के हलवे की मज़ेदार रेसिपी बनाकर दिखाने वाली हूँ।
मगर ये वीडियो शुरू करने से पहले I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करें।
सूजी का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा कप सूजी और आधा कप शक्कर लिया है। सूजी का हलवा बनाने के लिए मैंने इसी आधा कप से आधा कप सूजी और आधा कप शक्कर लिया है। सूजी की टेस्ट और भी बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ कुछ काजू, बादाम और किशमिश लिया है। साथ ही यहाँ मैंने इलायची कूट कर लिया है। यहाँ एक टेबलस्पून बेसन लिया है और यहाँ आधा कप Ghee लिया है। सूजी का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पे कढ़ाई रख के उसमें Ghee डालेंगे। Ghee गर्म होने के बाद सबसे पहले हम काजू और बादाम को इसे फ्राई करके लेना है। सूजी के हलवे में फ्राई किए हुए काजू और बादाम डालेंगे तो हमारा सूजी का हलवा और भी टेस्टी बनेगा। यहाँ हमारे काजू और बादाम मीडियम ब्राउन होकर फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे निकालेंगे। ज़्यादा भी इसे ध्यान रखिए कि काजू बादाम को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसे हल्का सा फ्राई करके लेना है। काजू और बादाम को फ्राई करने के बाद ही Ghee में आधा कप सूजी डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। ध्यान रखिए कि Ghee को गर्म करने तक ही हाई फ्लेम रखें और जब Ghee गर्म हो जाएगा और उसमें सूजी डालेंगे उसके बाद हमारा गैस का फ्लेम मीडियम रखना चाहिए। गैस के मीडियम फ्लेम पे ही सूजी को ऐसे चलाते हुए भूनते रहना है। सूजी के हलवे की असली ट्रिक तो यही है कि हलवे की सूजी जो है ना, उसे मीडियम फ्लेम पे हल्के हाथों से ऐसे चलाते हुए सूजी को हल्का सा ब्राउनी कलर आने तक भूनते रहना है। इसे ऐसे भूनने से सूजी का हलवा एकदम Danedar भी बनता है और टेस्टी भी बनता है। सूजी का स्वाद और भी बढ़ाने के लिए यहाँ डालेंगे हम एक टेबलस्पून बेसन। बेसन को भी ऐसे ब्राउनी कलर होने तक ऐसे चलाते हुए भूनते रहना है। सूजी के साथ एक टेबलस्पून बेसन डालकर भूनने से हमारे सूजी के हलवा का टेस्ट और भी बढ़िया आने वाला है। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही गैस के मीडियम फ्लेम पे ऐसे धीरे धीरे चलाते हुए सूजी को भूनना है। ये देखिए, एकदम परफेक्ट और बिल्कुल ऐसे ही हल्के से ब्राउनी होकर अच्छे से भूनने तक सूजी को ऐसा ही भूनना है। सूजी अच्छे से भूनने के बाद हम आधा कप सूजी के लिए डेढ़ कप पानी डालेंगे। सूजी का हलवा एकदम परफेक्ट बनने के लिए दूसरी ट्रिक यही है कि आधा कप सूजी के लिए डेढ़ कप पानी डालना है, यानी कि आप जितनी भी सूजी ले उसके तीन गुना पानी डालना है। अब इसे ऐसे धीरे धीरे चलाते हुए सारा पानी सूजी जब तक ऑब्जर्व करते रहेगी तब तक इसे ऐसे चलाते रहना है।
ध्यान रखिए
कि सूजी में हम जब पानी डालते हैं तब ऐसे चलाते रहना है। अगर नहीं चलाओगे तो सूजी को ऐसे नहीं चलाएँगे तो सूजी में गुठलियाँ बन जाएगी।
अगर
सूजी सारा पानी ऑब्जर्व करने तक ऐसे चलाते रहने से हमारी सूजी का हलवा एकदम Danedar भी बनेगा और परफेक्ट भी बनेगा और इसमें कोई गुठलियाँ भी नहीं बनेगी।
यहाँ
हमारा सूजी का हलवा बन गया है। अब हम डालेंगे इसमें पहले से फ्राई किए हुए काजू, बादाम और किशमिश, चार कुटी हुई इलायची। अब इन सबको ऐसे धीरे धीरे करके ऐसे मिक्स करना है।
कुटी हुई इलायची डालने से सूजी के हलवे की टेस्ट और भी बढ़िया आती है। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, मगर मुझे तो इलायची डालना पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ चार इलायची कूट कर इसे यहाँ डाल दिया है। असली ट्रिक यही है कि अब हम इस स्टेज पे आधा कप सूजी के लिए आधा कप शक्कर डालेंगे अब और इसे मिक्स करेंगे। शक्कर डालने के बाद सूजी में शक्कर एक जैसे मिक्स होने तक ऐसे धीरे धीरे चलाते रहना है। यहाँ हमारा सूजी का हलवा बिना चाशनी का है और पहले से ही हमने आधा कप पानी के लिए डेढ़ कप यानी तीन गुना पानी डाला है। अब यहाँ सूजी कोई पानी ऑब्जर्व नहीं करेगी। सूजी के हलवे की असली ट्रिक तो यही है कि हमारा सूजी का हलवा बिल्कुल ये देखिए इसी कंसिस्टेंसी के साथ बनना चाहिए। ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। आप भी बिल्कुल इसी ट्रिक के साथ सूजी का हलवा बनाएंगे तो आपका भी सूजी का हलवा बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी के साथ बनेगा और एकदम परफेक्ट भी बनेगा। अब हम इसे सर्व करने के लिए चलते हैं।
आपके घर में कोई त्यौहार हो या मेहमान आए हो या आपका मन कुछ तो नया स्वीट खाने का करे, तब आप इसे बना सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही बिना झंझट और एकदम आसानी से झटपट बन जाता है। कोई भी बच्चे हैं वो घर में स्वीट खाना बहुत ही पसंद करते हैं, तब आप ऐसा सूजी का हलवा एकदम टेस्टी और स्वीट बनाकर उन्हें दे सकते हैं। तो दोस्तों ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो आप भी इस ट्रिक के साथ सूजी का हलवा बनाकर देखिए। Thank you for watching.